प्रिय दर्शकों, इस वीडियो में मैं उपस्थित हूँ 11 अक्टूबर 2021 को शनिदेव के मार्गी होने के परिणाम को लेकर के, जो धनु, मकर और कुंभ राशियों पर विशेषतः फोकस रहेगा। अगली वीडियो में दूसरी राशियों पे लेकर के आएंगे। तो धनु, मकर और कुंभ पे हम जान रहे हैं कि साढेसाती भी चल रही है और ये राशियां काफ़ी प्रभावित है। उसमें धनु राशि तो बहुत ही अधिक प्रभावित है और धनु राशि के उतरते हुए साढेसाती है, मकर राशि पे मिड फेज में है और कुंभ राशि पे चढ़ती हुई साढेसाती है। हम ये इतना जानते हैं। और विगत जब 23 या 24 मई के आसपास जब शनिदेव बकरी हुए थे तो उनकी डिग्री थी 19 डिग्री, उन्नीस उन्नीस डिग्री से बकरी हुए थे और आप यहाँ भी काफ़ी तेज़ गति से चलते हुए ये 12 डिग्री तक आ गए हैं। और जब ये मार्के हो रहे हैं 11 तारीख को, और आप देख रहे हैं कि शनिदेव एक माह में एक डिग्री चलते हैं, लेकिन इधर जून से लेकर के और अक्टूबर यानी 6 और अक्टूबर 4 10 4 महीने में इनकी डिग्री कितनी आ गई है तो सात डिग्री, सात डिग्री पीछे जा गए। गति इनकी बकरी रहते हुए तेज थे तो काफ़ी बलवान थे ये, और 12 से पुनः 30 डिग्री तक ये मार्गी होने के बाद चले जाएंगे और जून में ये जाकर के मार्गी होंगे। तो इस पीरियड में ये कैसा साढेसाती का प्रभाव रहेगा। और जैसे ही मार्गी होकर के ये चले जाएंगे, अप्रैल माह में ही ये राशि परिवर्तन करेंगे और ये कुंभ में चले जाएंगे तो धनु राशि से साढेसाती उतर जाएगी। और अब हम ये कह सकते हैं कि शनिदेव के मार्गी होते ही धनु राशि का जो प्रभाव है वो साढेसाती का अब लगभग लगभग उतर ही जाएगा, समाप्त होने को हो जाएगा। और अब ये धनु राशि चैन की सांस ले सकते हैं शनिदेव से अगले ढाई वर्षों के लिए विशेष करके। वो अभी से क्यों? क्योंकि शनिदेव धीरे धीरे चलते हैं और राशि परिवर्तन के 3 माह पहले ही उस राशि का प्रभाव देना वो बंद कर देते हैं जिसमें वो संचरण कर रहे होते हैं, और अगली राशि का प्रभाव देना शुरू कर देते हैं। तो आप गिन लीजिए अप्रैल से 3 महीना पहले अर्थात जनवरी से साढेसाती यूं ही धनु राशि की लग पूरी तरह से उतर जाएगी। तो जनवरी से आज तक तो 3 महीने और हैं। इन 3 महीने में शनिदेव मार्गी हो रहे हैं और ये तेज गति से चलेंगे तो क्या प्रभाव रहने वाला है आपकी राशि पर? कहाँ हैं? दूसरे भाव में संचरण कर रहे हैं। और जब ये मार्गी हुए तो स्थिति ये रही कि आपके ज़मीन आदि खोने का स्थिति आई, माताजी के देहांत होने की भी स्थिति आई, माताजी को देहांत आई नहीं हुआ, किसी किसी की माताजी का देहांत हो गया, किसी की माताजी बीमार पड़ी, किसी की भूमि हट गई, किसी को वाहन चलाते समय एक्सीडेंट की स्थिति हो गई, किसी को व्यर्थ की मानसिक उलझने लगी रही जिससे उसको परेशानी, क्योंकि तीसरी दृष्टि शनिदेव की यहाँ थी, तीसरी शनिदेव की आठवीं दृष्टि, ये सातवीं दृष्टि अष्टम भाव पे थी और शनिदेव की दसवीं दृष्टि एकादश भाव पे थी, तो लाभ के इनकम की भी स्थिति इधर इस पीरियड में बिगड़ गई थी और उसके साथ साथ जो स्थिति बिगड़ी, सुख भी आपको नहीं मिल पाया और कोई न कोई परेशानी और बाधा इस पीरियड में आपको विशेष करके आती रही। तो वो अब दूर होने को है, क्योंकि जब ये मार्गी होंगे तो बल इनका थोड़ा सा कम होगा, तो जब बल कम होगा तो इनकी दृष्टियों में भी थोड़ा सा कम बल होगा, प्रभाव में कमी आएगी, न्यूनता आएगी। और उसके साथ साथ अब ये और इधर की ओर गति करेंगे। पहले बकरी हुए हुए थे तो इधर की आपकी राशि की ओर ही आ रहे थे, और जब शनिदेव आपके लिए मारक भी रहते हैं और काफ़ी पीड़ा देने वाले ग्रह हैं, साढ़े साती का प्रभाव है, तो आपकी ओर आ रहे थे तो इसका प्रभाव और अधिक बढ़ गया था। पुनः अब आपसे दूर जाने लगेंगे तो आपको रिलीफ महसूस होने लगेगा। तो इन सारे क्षेत्रों में जो परेशानियां आई वो समाप्त होगी और ख़ास करके धन की हानि अब धीरे धीरे कम हो जाएगी, वाणी संबंधित परेशानियां भी कम होंगी, कुटुंब संबंधित परेशानियां भी कम होंगी, ज़मीन जायदाद के संबंध में जो गई है वो भविष्य में आने के योग बनेंगे और उसके बाद से सुख की अनुभूति होगी और इनकम के संबंध में शनिदेव परेशान करना अब बंद कर देंगे आपके लिए। दूसरी लाभ ये रही कि आपके राशि स्वामी गुरु हैं, अभी भी वो बकरी रहेंगे, कुछ दिन बाद वो भी मार्गी हो रहे हैं और वो मार्गी होकर के यहाँ नीच भंग राजयोग बना करके रहेंगे। स्थान उनका अच्छा रहेगा, राशि अच्छी ने ये नीच राशि में भ्रमण कर रहे हैं, तो ये स्थिति आपके लिए दूसरे भाव में होंगे, नीच भंग राजयोग बन जाएगा और काफ़ी धन भी मिलता रहेगा, वाणी भी अच्छी रहेगी, इसलिए आपके लिए आने वाला समय जो है अच्छा रहेगा। अन्य ग्रहों का जो परिणाम आपके लिए रहेगा तो आप देखेंगे कि छठवें छठवें यहाँ पर चल रहे हैं, तो अगल मंगल यहाँ यहाँ चल रहे हैं, माफ़ कीजिएगा, छः नंबर की राशि यहाँ हो जाएगी, तीन यहाँ है, तो मंगल यहाँ है। आगे अगले माह मंगल का लगभग डेढ़ महीने गोचर बहुत सुंदर रहने वाला है, तो इनकम ये मंगल देव दे देंगे, संभाल लेंगे डेढ़ महीने तक। और सूर्य देव यहाँ शुभ गोचर में हैं ही, और इधर एक महीना शुभदेव शुभ गोचर में रहेंगे सोलह अक्टूबर से लेकर के और सोलह नवंबर तक। तो ये स्थिति आपके लिए, दोनों ग्रह आपको भाग्योदय कराने वाले रहेंगे, इसीलिए साढ़े साती का प्रभाव अब आपको विशेष तौर से नहीं पड़ने वाला है। तो आमदनी भी होगी, भूमि भवन वाहन के भी योग बन सकते हैं। उतरती हुई साढ़े साती आपको काफ़ी लाभकारी रहेगी। मकर के लिए देखते हैं तो क्या रहेगा। तो मकर जब देखेंगे तो दस नंबर यहाँ हो जाएगा और मकर राशि वालों के लिए स्थिति कैसी रहेगी। तो मकर राशि वालों के लिए थे और मानसिक पीड़ा काफ़ी थी और यहाँ से भाई बहनों से परेशानी देख सकते हैं और शुभ समाचार जो मिलना चाहिए था वो भी नहीं मिल पा रहे थे और दाम्पत्य जीवन में विशेष परेशानी देखी गई। और साथ में चूँकि ये भी ढाई साल इधर और लगभग लगभग डेढ़ साल यहाँ भी हो ही गया है शनिदेव का, ले दिए लिए दिए मकर राशि भी लगभग पाँच सालों से परेशान है ही, जिसमें छः महीना और बाकी है मकर राशि पे। तो चार चार साल मान के चलिए, चार साल तो बिता चुका है इन्होंने कष्टकारी। लेकिन मकर राशि को विशेष पीड़ा इसलिए नहीं होती है कि शनिदेव की अपनी राशि है, इनको वक्रत्व से हानि नहीं हुई क्योंकि उन्नीस डिग्री तक इनके बीच में ही थे। शनिदेव की अपनी राशि है, राशि के स्वामी बनते हैं और उसके बाद से अब बारह डिग्री से इधर से दूर भी जाएंगे और तो इधर जाएंगे, तो दोनों स्थितियों में ही आगे भी इनकी अपनी ही राशि है, तो मकर राशि पे विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा। बल्कि हमने तो देखा कि वक्रत्व काल में मकर राशि अच्छी स्थिति में रही, बकरी नहीं होने की अपेक्षा, क्योंकि जब शनिदेव मार्गी चल रहे थे और 19 डिग्री पर यहाँ थे तो विशेष पीड़ा की स्थिति मकर राशि को अनुभव हुई। तो बकरी हुए तो शनिदेव और बलवान हुए और साथ में मंगल आदि की दृष्टियों का जो प्रभाव है वो न्यून हुआ और काफ़ी अच्छी परिस्थिति में आए। तो मार्गी होकर के भी अत्याचारी रहेंगे और आपके इस स्थान की ओर जाएंगे तो आपके लिए साढ़े साती का प्रभाव नगण्य रहेगा, खास करके मानसिक पीड़ा वगैरह यहाँ तो नहीं। लेकिन फिर भी दाम्पत्य तो जो ये बिगड़ा हुआ है चार नंबर का, तो ये दाम्पत्य में सुधार आने की उम्मीद कर सकते हैं। कुंभ में चले जाएंगे तो ये दाम्पत्य में सुधार आ जाएगा। फिर भी यहाँ से दृष्टि रहेगी अष्टम स्थान पे, तो राशि स्वामी की दृष्टि है, आपको बहुत पीड़ा सहने को नहीं प्राप्त होगा, आप अच्छे लाभ की स्थिति में रहेंगे। मकर राशि वाले आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। आप कहेंगे क्यों? क्योंकि मैं स्वयं मकर राशि का हूँ। जब से शनिदेव मार्गी हुए तो खूब हल्ला मचाया गया होगा, आप सुने भी होंगे और सारी परेशानी हमने देखी जब वो मार्गी थे। और मार्गी थे तो कहाँ थे? उन्नीस डिग्री तक थे और चंद्रमा मेरा उन्नीस डिग्री पे है। तो जब चंद्रमा के कोण तक शनि आते हैं तो विशेष परेशानी होती है। जैसे ही कोण से आगे जाते हैं तो परेशानी दूर होती है। तो चूँकि हमारा लग्न भी धनु है और धनु ज़्यादा प्रभावी रहता है इस गोचर काल में भी, इसलिए हम दोनों ओर से साढ़े साती में थे तो काफ़ी रुपए की भी हानि हुई, पत्नी का पैर वैर टूटा, खूब ऑपरेशन कराना पड़ा, भाग दौड़ रही, सुख आदि भी, भी नहीं मिला, कोरोना काल में ड्यूटी आदि भी करना पड़ा, उधर भी परेशानी रही, इनकम के स्रोत पूरी तरह से बंद हो गए, चार महीने सैलरी जो मिलती थी वो रुकी थी। तो वक्रत्व काल में तो बक, लेकिन वक्रत्व से पहले हानि हुई, वक्रत्व काल में बस सुख की हानि हुई, सैलरी नहीं है, जो सैलरी आ गई इधर जा कर के अच्छी स्थिति हुई अक्टूबर में। तो तो वक्रत्व से शरीर में मेरे पैरों में विशेष जो दर्द था तलों आदि में इधर, वो वक्रत्व भी ठीक ठाक, वो जब ये शनिदेव वक्री हुए तो वहाँ से अच्छा हुआ। फरवरी से लेकर के और जून तक अच्छी स्थिति नहीं थी। फिर शनिदेव जब वक्री हुए तो काफ़ी बलवान स्थिति में आए और हमारे मन चाहे काम कई पूरे हुए, क्योंकि लग्नेश यहाँ चंद्र लग्नेश बन ही जाते हैं, तो उसके कारण हमने अपने ज़मीन को बेच तो दिया, बहुत सारे ऋण आदि को चुका दिया, पहले से ही बता चुके हैं। तो ये स्थिति वक्रत्व से शनि के और गुरु के दोनों के वक्रत्व से मुझे फ़ायदा हुआ था। मेरा धनु लगन है और शनिदेव जो है वहाँ पे साढ़े साती में है और यहाँ से मकर राशि ही मेरी है, तो यहाँ से मिड फेज साढ़े साती की थी। हेल्थ में भी हमने भरपूर सुधार अनुभव किया। पहले आप देख रहे होंगे एक, एक दर्शक ने लिखा था कि आप सांस फूलती है, तो क्या था, मूंगा आदि को सबको उतार उतार करके रख दिया, बुद्धि और अच्छे ढंग से आई, शोध कार्यों में मन और जम के लगा रहा गुरु के बकरी होने के परिणाम के स्वरूप, और ये जो पैरों में पीड़ा थी वो भी दूर सी हो गई। हाँ, लेकिन यहाँ से इनकी जो दृष्टि थी इस पीरियड में भाई से परेशानी रही, वक्रत्व हुए तो और बलि हुए तो भाई से पीड़ा रही, और साथ में दाम्पत्य का जो खटपट है चलता रहता है, चलेगा ही, वो तो बढ़ा ही रहा। लेकिन वक्रत्व काल में कुछ है नहीं, कुछ लाभ प्राप्त हुआ है। तो वक्रत्व से जब ये बलि हुए हैं तो यहाँ भी लाभ प्राप्त हुआ है, क्योंकि यहाँ मंगल भी थे नीच में, सूर्य भी थे, दो तीन महीनों में शुक्र, सूर्य और बुध और शुक्र का जो संयोजन भी था, तो अच्छी स्थिति रही, कोई बहुत ख़राब नहीं, ईमानदारी से ज्योतिष है। क्योंकि बहुत किताबों में ढूंढा बकरी ग्रहों के बारे में, तो ये नहीं ये नहीं लिखा गया कि कोई ग्रह बकरी है तो अशुभ ग्रह है तो शुभ हो जाता है और कोई ग्रह शुभ है तो अशुभ हो जाता है। मैंने तो न होरा शास्त्र में पाया और न फल दीपिका के गोचर फलों में पाया। हाँ, ये पाया कि जब ग्रह बकरी है तो काफ़ी बलवान हो जाता है, और बलवान ग्रह आपके लग्न या राशि के अनुसार किस भाव में जा रहा है वैसा फल प्रदान करता है। तो ये आपको लाभ हो जाएगा और ये बल होकर और इधर जाएगा तो इधर से प्रभाव इसकी दृष्टि कुछ इधर जाएगी, तो अब अष्टम स्थान पे पड़ेगी, बाधा आदि आ सकती है, दूसरे तरह की आ सकती है, लेकिन उसमें अन्य ग्रह ज़्यादा योगदान होंगे, शनि का योगदान कम होगा क्योंकि ये राशि का स्वामी हैं, इसीलिए।
कुंभ राशि वालों के लिए स्थिति क्या करेंगे? अब ये बारहवें संचरण करेंगे, वहीं गुरु भी हैं, वहीं ये शनि भी हैं, तो कुंभ राशि वालों को तो और सावधान हो जाना चाहिए, क्योंकि जब ये बकरी हुए थे तो एकादश भाव की ओर गमन करने लगे, गति उल्टी हो गई, दूर जाने लगे। उन्नीस अंश पे यहाँ पर आए थे बीच में, अब यहाँ से और इधर तक आए और यहाँ तक आ गए, तो इन पे साढेसाती का प्रभाव बहुत कम हो गया था। तो कुंभ राशि पत्नी की है, और जब मार्गी थे तभी पैट उठा था बकरी वगैरह काल में, तो स्थिति मार्गी थे, बकरी हुए दूर गए तो उनको राहत मिल मिल गया, जमीन बेचे पैसा भी उनको मिल गया। गुरु का भी गोचर लग्न में तब वहाँ से यहाँ आ गया था, अब पुनः गुरु यहाँ आए और यहाँ चले गए, पुनः हेल्थ संबंधी परेशानी आ गई है। तो ये परिणाम दिख रहा है, प्रैक्टिकल में दिख रहा है। ये अब पुनः जो कहाँ है, ये बीच में आ जाएंगे, जब से ये अब शिथिल सी स्थिति में आ गए हैं एक आध हफ्ते से ही, और अब जा कर के ग्यारह को मार्गी हो जाएंगे, तो इनके बीच में आएंगे, इनकी ओर अब आएंगे, यानी सर की ओर आएंगे। तो पूरा ये जो पीरियड है उन उन जब तक ये कुंभ में शनिदेव आ नहीं जाते हैं आपको राहत नहीं मिलने वाली है। विशेष पीड़ा रहेगी, धन की विशेष हानि होगी, स्वास्थ्य संबंधी विशेष परेशानी होगी। यदि ये साथी के स्वास्थ्य में परेशानी हो सकती है, साथी से अन, अनबन हो सकता है, साथी मतलब पार्टनर, लाइफ पार्टनर कहिए अथवा आपके व्यापारिक साझेदार, दोनों से यह स्थिति ठीक नहीं रहने वाली है। वहाँ भी धन कहीं इधर उधर लगा सकते हैं, तो धन का बहुत बड़ा निवेश करने से आपको बचना है, नहीं तो वहाँ पे घाटा हो जाएगा, धन फंस जाएगा, नहीं निकल पाएगा। और देखेंगे पिता के सुख में कमी रहेगी, भाग्य साथ बिल्कुल नहीं देगा इधर पूरे के पूरे माह में। तो कुंभ राशि वालों विशेष सावधान हो जाइए अपने निर्णय करने में, ये आप तो मैं अनुभव से ही कह रहा हूँ, तो आप भी सावधान हो जाएंगे तो लाभ। सावधान होके क्या करेंगे, तो ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धन, अर्थात त्र्यंबक महामंत्र का जप करें, भगवान शिव जी को जल अर्पित करें ओम नमः शिवाय करके, और अपने इष्ट देव जो भी आपके इष्ट देव हों उनका अधिक से अधिक स्मरण करें। आपका इष्ट बली होगा तो अनिष्ट कम होगा, थोड़ी सी सुरक्षा हो ही जाती है। फिर भी ये काल चक्र का घूमता हुआ पहिया है, शनिदेव को मिला है फल देने के लिए, हिसाब किताब करने के लिए, कर्मों के फल देने के लिए, तो ये कर्मों के फल मिलते ही मिलते हैं। तो आपको इधर तो राहत मिल जाती है। सबसे भाग्यशाली राशि शनिदेव की ये कुंभ राशि ही है जो साढेसाती में बहुत कम परेशान होती है। फिर भी ये द्वादश में परेशान तो होना ही पड़ेगा, कुछ न कुछ। इधर आएंगे तो कुछ कम होगा क्योंकि इनकी अपनी ही राशि ही में यहाँ है। फिर भी परेशानी थोड़ी बहुत निश्चित तौर पे होगी। बचते हैं तो यही उपाय करेंगे। अगली वीडियो में मिलते हैं। ओम नमः शिवाय।